पंजाब के रोपड़े जीले के रूपनगर जील से उत्रपरदेश की बांदा जील शिफ्ट हो रहे बहुजन समाजवादी पार्टी के विधायक बहुबली मुक्तार अंसारी को जील में आम कैदी की तरह रखा जाएगा उत्रपरदेश के कारगार मंतरी जै कुमार जैकी ने बांदा जील में मुक्तार अंसारी को शिफ्ट करने की तैयारी पर बताया कि बांदा जील में सुरक्षा विवस्ता काफी मुस्तियद कर दी गई है कारगार मंत्री जै कुमार जैके ने मताया कि बांदा जेल की बैरक में विभाग ने विदायक मुक्तार अंसारी के सुरक्षा के इंतिजाम काफी सक्त कर दिये हैं बांदा जेल बैरक में हर तरफ करी सुरक्षा व्यवस्था रहेगी जेल में मुक्तार अंसारी को आम बंदी की तरहा ही रखा जाएगा उनको किसी प्रकार की वियाईपी सुविधा नहीं दी जाए कि मुक्तार अंसारी को बांधा में जेल नियमों के हिसाब से रहना होगा उन्होंने कहा कि वहाँ पर मुक्तार की सुरक्षा को लेकर उठे सवाल निराधार है वहां के सुरक्षा वैवस्था काफ़े मुस्तैद है वैसे भी लंबे समय तक मुक्तार अंसारी वहां पर बंदर रह रही है अयोध्या से बिजेपी किसान सद लल्लू सिंग ने मुक्तार अंसारी मामले पर कहा कि उनके अपरादों के मामले में कानून अपनी प्रक्रिया पूरी कर रही है योगिया अध्यनात सरकार को प्रदेश के कानन वैस्तों को काफी सद्रड करना है इसलिए अब सरकार किसी भी माफिया को छोड़ने वाली नहीं है मुक्तार अंसारी के बुद्वार तड़ के बांदा जेल में पहुँचने के संभावना है रूपनागर जेल से उतरपरदेश पुलिस का करीब सो सदस्य दल मंगल वारत दिन में करीब दो बजे मुक्तार अंसारी को एंबुलेंस में लेकर निकला है एंबुलेंस में डॉक्टर के साथ मेडिकल स्टाफ भी मौजूद है माँ से बहुजन समाज पार्टी के विधायक मुक्तार अंसारी के अपराधों की फाइल काफी मोटी है